Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं रितिका और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी dahi aalu ki sabji की रेसिपी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने ले लिए हैं बॉयल्ड आलू। तो ये दो बड़े आलू लिए हैं मैंने और इसको मैंने पीसेस में काट लिया है। तो बहुत ज़्यादा छोटे पीस में नहीं काटना है हमें, बस बड़े बड़े पीसेस में काटना है। और अब हम ले लेंगे एक बाउल में दही। तो ये ताज़ा दही है और इसमें डाल देंगे हम कुछ मसाले। तो मैंने हल्दी पाउडर डाला है और धनिया पाउडर डाला है और कश्मीरी मिर्च। तो इन सारे मसालों को हम अच्छे से मिला लेंगे और एक साइड रख देंगे तब तक कि ये फूल जाएंगे और उसके बाद ही हम आगे का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। तो ये मसाले हमारे अच्छे से मिल चुके हैं और इसे हम एक साइड रख देते हैं और गैस पर चढ़ा देंगे हम कढ़ाई। और कढ़ाई भी हमारी बहुत अच्छे से गर्म हो चुकी है। इसमें हम डाल देंगे कुकिंग ऑयल। तो मैं तो मस्टर्ड ऑयल ही यूज़ करती हूँ। और तेल हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे जीरा और हींग। और जीरा हमारा अच्छे से चटक चुका है। इसी के साथ हम डाल देंगे हरी मिर्ची और प्याज और अच्छे से इसे हम भून लेंगे। तो आप देख सकते हैं प्याज का कलर चेंज हो चुका है, ये बहुत अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे अपने दही वाले मसाले और इसे हम पका लेंगे। पहले तो फ्लेम को हम हाई रखेंगे, उसके बाद हम इसे मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। और मसाले हमारे अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे नमक और थोड़ा सा पानी भी ऐड कर देंगे जब हमारे मसाले अच्छे से पक जाएंगे। तो ये मैंने डाल दिया है पानी और इसे भी हम थोड़ी देर तक पका लेंगे। उसके बाद ही इसमें हम आलू डालेंगे। तो तेल हमारा ऊपर आ गया है और आप देख सकते हैं ग्रेवी हमारी बहुत अच्छे से पक चुकी है। और अब डाल देंगे हम इसमें अपने आलू और इसे भी हम ढककर पका लेंगे।
तो दो से तीन मिनट हो गए हैं, आलू हमारे मसालों में अच्छी तरह से पक चुके हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी आलू बनते हैं ये। एक बार आप ज़रूर ट्राई करना और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये दही आलू की रेसिपी कैसी लगी है। तो आप देख सकते हैं सब्ज़ी हमारी बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। इसमें डाल देंगे ढेर सारा हरा धनिया और गैस ऑफ कर देंगे और चलिए इसे सर्व कर लेते हैं हम। तो यम्मी यम्मी dahi aalu ki recipe हमारी रेडी है। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी है और थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि वीडियो के आने वाली नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे।